cockroach घर में क्या घर के बाहर भी नहीं दिखेंगे। ऐसे तीन पावरफुल नुस्खे मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसके बाद आपको 100 परसेंट cockroach से छुटकारा मिलेगा। बस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और हाँ, पसंद आए तो दोस्त के साथ शेयर करना ना भूले। तो जब भी घर में cockroach होते हैं, दिन ब दिन इनकी तादाद बढ़ती रहती है। घर में बहुत सारी बीमारियां फैलाते हैं, खाने पीने पे गिरने का डर रहता है, बहुत ही ज़्यादा घिन आती है और आजकल सभी के घर की ये समस्या बन चुके हैं। तो चले इनको जड़ से मिटाते हैं। तो यहाँ पे हमें लेना है आधे ग्लास के करीब पानी, नॉर्मल पानी लेना है और यहाँ पे हमें चाहिए कपूर। कपूर देखिए मैंने पहले से पाउडर करके रखा है तो मैं इसी को यूज़ करूँगी। अगर आपके पास कपूर की टिक्की है तो छोटा सा उसको पाउडर कीजिए, हाथ से क्रश करोगे तो भी वो बारीक हो जाती है और इसके अंदर डाल दीजिए। तो दो छोटी टिक्की डालनी, बड़ी है तो एक डाल दीजिए और इसे डाल के अच्छे से हमें मिक्स करना है। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो देखिए यहाँ पे हमें लेना है कॉटन, थोड़ा सा कॉटन लेना है और कॉटन के गोले बनाने हैं। ये मैंने खुद आजमाया हुआ तरीका है जो कि मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है, तभी मैं आपके साथ इसे शेयर कर रही हूँ। और कॉटन को लेना है और इस तरीके से जो हमने लिक्विड बनाया है उसमें डिप करना है। ज़्यादा भी कॉटन के अंदर पानी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा पानी बस होना चाहिए। तो देखिए घर में ऐसी बहुत सारी जगह होती है जैसे कि किचन ट्रॉलीज या फिर अलमीरा, बेड या फिर और भी कोई जगह जहाँ पे अपने बॉक्स रखे हुए हैं कार्डबोर्ड के, तो वहाँ पे ना हम कुछ लिक्विड डाल नहीं सकते हैं, दिक्कत हो जाती है। और जो ट्रॉली है किचन की उसमें भी अगर आप डालते हो तो वो जंग लगने का डर रहता है, ख़राब होने का भी डर रहता है। और ऊपर से सामान भी रखा होता है तो स्प्रे करा मतलब पूरे सामान के ऊपर वो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कॉटन बॉल रेडी करने हैं और इन बॉल्स को रखना है घर के कोने-कोने में। और ये जो लिक्विड है ना इसे हम दूसरे तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मैं डाल रही हूँ स्प्रे बॉटल के अंदर और कॉटन के गोले बहुत सारे भी आप बना सकते हो बहुत सारी जगह पे रखने के लिए, पूरा घर कवर हो जाएगा उसके खुशबू से, उसकी स्मेल से बिल्कुल भी cockroach वहाँ पे नहीं आते हैं, दूर भाग जाते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, बैड स्मेल भी रिमूव हो जाती है। और साथ में जो हमने लिक्विड बनाया था वो डाला है स्प्रे बॉटल के अंदर। और स्प्रे बॉटल को भी आप ऐसे बना के भी इस लिक्विड को रख सकते हो जब चाहे तब यूज़ करने के लिए। और इसे आप घर के बाकी हिस्सों पे स्प्रे कर दीजिए, जैसे कि वॉश बेसिन के आजू बाजू में, सिंक के वहाँ पे जहाँ पे ओपन एरिया है, या फिर बाथरूम में, टॉयलेट में, या गैस सिलेंडर के साइड में, किचन में कुछ ऐसे एरिया जहाँ पे आप स्प्रे कर सकते हो वहाँ पे कीजिए। इसकी स्मेल से cockroach दूर दूर तक आपको नहीं दिखेगा, इतना अच्छा रिजल्ट आता है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो चलिए देखते हैं हमारा जो दूसरा तरीका है cockroach भगाने का, उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पे हमें चाहिए आटा। एक बर्तन ले लीजिए, उसके अंदर हमें दो चम्मच के करीब आटा लेना है। एक चम्मच ये मेरा बड़ा है इसलिए मैंने इसे एक ही बार लिया है, आप दो चम्मच लीजिए या फिर आपका घर कितना छोटा बड़ा है उसके हिसाब से आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे आप कोई भी आटा ले सकते हो, ज्वारी का, बाजरे का, बेसन का, गेहूं का, कुछ भी। और फिर इसके बाद हमें चाहिए बोरिक पाउडर। तो बोरिक पाउडर हमें आटे के तिगुना लेना है, मतलब अगर एक चम्मच लेते हो तो आपको बोरिक पाउडर तीन चम्मच लेना है, ये आप ध्यान रखिए। बोरिक पाउडर बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें चाहिए और इसे आप एक ही बार बना के रख सकते हो, इसे दोबारा आपको बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, इतना अच्छा इसका रिजल्ट आता है। इसके बाद देखिए इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मैं आपके लिए वो वीडियो जल्दी से जल्दी लेके आऊँ। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए सबसे ज़रूरी चीज़, वो है गुड़। तो यहाँ पे आप किसी भी मीठी चीज़ का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि शक्कर हो गया या फिर कोई ख़राब बिस्किट पड़ा है। तो यहाँ पे मेरे पास गुड़ है, गुड़ का पाउडर है, तो मैं इसी का यूज़ करूँगी। थोड़ा सा देखिए इसके अंदर डालना है और ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि cockroach इसे खाएंगे नहीं तो भागेंगे कैसे, ये वाला मामला है। क्योंकि यहाँ पे cockroach को ये खिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए उनको इसकी तरफ खींचना, इसकी तरफ अट्रैक्ट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे मीठी चीज़ की खुशबू सूंघते हुए जल्दी ही वो इसको खाएंगे। तो इसे भी हम दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एक तरीका है तो इसके लिए मैंने सूखा पाउडर ये निकाल के साइड में रखा है एक चम्मच के करीब। हम यहाँ पे क्या करेंगे, दूसरा जो पाउडर है ज़्यादा वाला उसके अंदर डालेंगे लिक्विड। ये दोनों तरीके मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, दोनों में से कोई भी एक तरीका भी आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको आसान लगे, सही लगे। तो यहाँ पे देखिए जो पानी मैंने डाला था ना, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक ही साथ मत डालिए, इसे ज़्यादा पतला या ज़्यादा सूखा नहीं रखना है। तो इसे ज़्यादा जैसे हम रोटी बनाते वैसा वाला भी नहीं करना है। तो इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके हमें पानी डालते हुए इसे अच्छे से गूँथ लेना है। और आप चाहते हो कि इसके बाद आपके घर में cockroach ना हो तो आपके घर में जो कार्डबोर्ड है, बॉक्स है रखे हुए, उसे तुरंत साफ सफाई कीजिए, या फिर अगर वो नम पड़े हैं, थोड़े बहुत ख़राब हुए हैं, तो तुरंत उसे चेंज कीजिए। अगर रखना ज़रूरी नहीं है तो बाहर निकालिए, क्योंकि उसकी वजह से वहाँ पे ना उनका जो घर बोलते जो cockroach है वो डेरा बसा लेते, घर बना लेते, उनके जो अंडे हैं वहाँ पे दे देते, क्योंकि वहाँ पे एक नमी आ जाती है, उनके लिए वो परफेक्ट इससे इन्वायरमेंट हो जाता है। तो वहाँ पे वो अपना पूरा घर बसा लेते हैं। आप ना कोई भी एक बॉक्स निकालिए अपने घर का और उसे ऐसे झटक दीजिए, आप देखना उसमें से cockroach ज़रूर निकलेंगे। अगर आपके घर में cockroach है तो सबसे ज़्यादा वहीं से निकलेंगे। तो आपको टाइम टू टाइम एक तो रखना ज़रूरी है बॉक्स, तो उसे क्लीनिंग के लिए रखना है, क्लीनिंग करना है और चेंज करते रहना है बीच बीच में, दो चार महीने बाद चेंज करने हैं, क्योंकि ऐसे ही बॉक्स आते रहते हैं, तो चेंज ज़रूर कीजिए। और जो भी आपके घर में सामान है जो ज़्यादा आप यूज़ नहीं करते हो तो उसे भी साफ़ सफाई कीजिए, या फिर ज़रूरी नहीं है तो निकालिए घर से। और यहाँ पे देखिए अब हमने ना इसको थोड़ा सा और पानी डाल के अच्छे से गूँथ लिया है, ज़्यादा पतला भी नहीं, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं किया है। इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है पेपर, वेस्ट पेपर कोई भी ले लीजिए, छोटे छोटे इसके टुकड़े बनाने हैं। जैसे कि मैंने शुरू में भी कहा था, आपका घर कितना बड़ा है छोटा है, अच्छे से कवर हो जाए इतना हमें इसे बनाना है।
और इस रेमेडी से सिर्फ कॉकरोच नहीं, अगर आपके घर में चूहे हैं ना तो चूहे भी भाग जाते हैं। बस आपको ये पेस्ट थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ेगा, जो उनका शरीर है उसके अकॉर्डिंग आप ये रखोगे, उनको खाने को ये दोगे तो वो असर ज़रूर करता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, न्यूज़पेपर जो लिया था उसके ऊपर इस तरीके से डालना है ये पेस्ट पूरा जो हमने आटा बनाया था वो, और अच्छे से डाल दीजिए। और जैसे कि मैंने कहा बॉक्स का ध्यान रखिए, घर में कचरा मत रखिए, शाम के टाइम दरवाजे खिड़कियाँ मत खुली रखिए, जालियाँ लगा लीजिए क्योंकि बाहर से भी कॉकरोच अंदर आते हैं। और जो आपका टॉयलेट बाथरूम है उसका दरवाज़ा बंद कीजिए रात में, क्योंकि वहाँ से भी घर के अंदर फिर कॉकरोच आने लगते हैं। और साथ ही में देखिए जो कचरा है वो रात में अगर आप घर में रखते हो तो उसमें खाने पीने को कॉकरोच को मिलता है और इसी से वो अपना डेरा बसा लेते हैं हमारे घर में। तो जो कचरा है वो रात के टाइम ही घर से बाहर निकालिए, फेंक के आइए, घर के बाहर भी मत रखिए। और यहाँ पे देखिए जो हमने बनाया है पेस्ट, उसे घर के कोने कोने में रखना है, जहाँ पे आप ज़्यादा आते जाते नहीं हो वहाँ पे भी ज़रूर रखना है। शाम के टाइम आप घर में इसे रखिए ताकि जब भी रात में सब सोते, घर में सन्नाटा होता है, उसी टाइम हमारे घर में जो कीड़े मकोड़े होते हैं ना वो बाहर निकलने लगते हैं, जो कि चूहे हो जाए या फिर कॉकरोच। तो ये सब आप देखिए तो तुरंत ही इसे खाना शुरू करेंगे, क्योंकि हमने इसमें ऐसी चीज़ें डाली है जो कि चूहों को या फिर कॉकरोच को पसंद है, वो इसको ज़रूर खाएंगे। और अगले सुबह ही आप देखोगे आपके घर में इधर उधर कॉकरोच या फिर जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं वो मरे हुए मिलेंगे। बहुत ही कमाल का और इंस्टेंट रिजल्ट आता है। और ये जो पाउडर हमने साइड में निकाला था ना, उसको भी हमें इस तरीके से घर में स्प्रेड करना है। दोनों तरीके से आप इस पाउडर का यूज़ कर सकते हो, एक तो गोले बना के या फिर इस तरीके से पाउडर डाल के, जो भी आपको तरीका आसान लगे उस तरीके से आप इसे रखिए। सारे घर में आपको सुबह सुबह अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा कॉकरोच है तो मरे हुए मिलेंगे। गाँव कहीं जा रहे हो तो ये ज़रूर घर में रखिए, जिससे कि आप आओगे तो बिल्कुल भी आपके घर में कॉकरोच नहीं मिलेंगे। और मुझे खुद रिजल्ट मिला है तो मैंने इसे आपके साथ शेयर किया ताकि आपकी भी मदद हो। और आपको सबसे ज़्यादा कौन सा तरीका अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि सभी को इससे मदद मिले। और चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you.